गुजरात के राजपाल, आचारिय देवरत जी, देश के रक्षा मंत्री, स्रिमान राजनास्वी जी, गुजरात के लोकप्रिय मुख्रमंत्री, स्रीभुपेंद्र भाई पटेल, गुजरात सरकार में मंत्री जग्दिश भाई, अन्यमंत्री परिशत्यर सारे बरिश्ट सदस्य, CDS, जन्राव अली चभाण जी, चीफ अब एर स्टाप, एर्चिप मार्शल, बी आर चाओदरी, चीफ अब नेवल स्टाप, एड्मिरल आर हरिर कुमार, चीफ अब आर्मी स्टाप, जन्रल मनोज पांडे, अन्य सभी महानुभाव, विदेशों से आये हुए, सभी गणमान्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, गुजरात की धर्ती पर, ससक्त, समर्थ, और आत्म निर्भर भारत के इस महुत्सों में, आप सभी का हारदिक स्वागत है, देश के प्रधान मंत्री के रूप में, आपका स्वागत करना, ये जितना गवरवपुर्ण है, उतना ही गवरवपुर्ण, इस धर्ती के बेटे के रूप में, आप सब के स्वागत करने का भी मुझे गर्वा है, डेफ एक्सपोर्ट 2022 का ये आयोजन, नए भारत की, ऐसी भव्य तस्वीर खिंच रहा है, जिसका संकल्प हमने अमरित कान में लिया है, इसमें राश्ट का विकास भी है, राज्जों का सहभाग भी है, इसमें युवा की शक्ति भी है, युवा सपने भी है, युवा संकल्प भी है, युवा साहस भी है, युवा सामर्थ भी है, इसमें बिश्व के लिए उम्मीद भी है, मित्र देशों के लिए सहयोग के अनेक आउसर भी है, साथियों हमारे देश में डिफेंस एक्स्पो पहले भी होते रहे हैं, लेकिन इस बार का डिफेंस एक्स्पो अभूत पुर्व है, एक नई शुरुवात का प्रतीक है, ये देश का ऐसा पहला डिफेंस एक्स्पो है, जिसमें केवल भारतिय कंपनियां ही भाग ले रही हैं, केवल मेड इन इंडिया रख्षा उपकरन ही है, पहली बार किसी डिफेंस एक्स्पो में भारत की मिट्टी से, भारत की लोगों के पसिने से बनी, अनेक वीद उत्पात, हमारे ही देश की कंपनियां, हमारे वेज्ञानी, हमारी युवाओं का सामर्थ, आज हम, लोह पुरू सरदार पटेल की इस धर्थी से, दुनिया के सामने, हमारे सामर्थ का परिश्य दे रहे हैं, इसमें, तेरा सो से ज़्यादा एक्जिबिटर्स हैं, जिसमें भारतिय उद्योग हैं, भारत के उद्योगों से जुड़े हुए कुछ जॉइन्ट वेंचर्स हैं, MSMEs और सो से ज़्यादा स्टार्ट अप्स हैं, एक तरह से, आप सब यहां, और देशवासी और दुनिया के लोग भी, शम्ता और संभावना, दोनों की जलक एक साथ देख रहे हैं, इनी संभावनाओं को साकार करने के लिए, पहली बागर, चार सो पचास से ज़्यादा, MOUs और Agreement Sign किये जा रहे हैं, चाथियों, यह आयोजन्द, हम काफी समय पहले करना चाहते थे, गुजरात के लोगों तो भली बाती पता भी है, कुछ परिस्तिज्यों के कारण, हमें समय बदलना पड़ा, उसके कारण थोड़ा विलम भी हुआ, जो भी देशों से महमान आने थे, उनको सुझे आसुविदा भी हुई, लेकिन देश के, अब तक के सबसे बड़े Defense Expo ने, एक नए भविश्कया ससक्त आरंब कर दिया है, मैं जानता हूँ, कि इससे कुछ देशों को असुदा भी हुई, लेकिन बड़ी संख्या में, विबिन देश, सकारात्मक सोच के साथ, हमारे साथ आए हैं, साथ क्यों, मुझे खुशी है, कि भारत जब भविश्क के इन अवसरों का आकार दे रहा है, तो भारत के 53 अफ्रिकन बित्र देश, कंदे से कंधा मिलाकर, हमारे साथ खड़े हैं, इस अवसर पर, दूसरा, इंडिया, आफ्रिका, डिफेंस, डायलोग भी, आरंभ होने जा रहा है, भारत और आफ्रिकन देशों के बीच, ये मित्रता, ये सम्मन, उस पुराने विश्वास पर टिकिये हैं, जो समय के साथ, और मजबुत हो रहा है, नया आयाम छू रहा है, मैं आफ्रिका से आए, अपने साथियों को बताना चाहता हूं, कि आज आप, गुजरात की जिस धर्ती पर आए हैं, उसका, आफ्रिका के साथ, बहुत पुराना और आत्मिय सम्मन रहा है, आफ्रिका में, जो पहली ट्रेन चली थी, उसके निर्बान कार्य में, यही इसी गुजरात की कच्छ से लोग आफ्रिका गए थे, और उन्होंने मुश्किल अवस्ता में, हमारे कामगारों ने, जी जान से काम करके, आफ्रिका में आधुनिक रेल, उसकी नीव रखने में, बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी, इतना ही नहीं, आज आफ्रिका में जाएंगे, तो दुकान सब्द कॉमन है, यह दुकान सब्द गुजराती है, रोटी, भाजी, यह आफ्रिका के चन जीवन में जूर गए शब्द है, मात्मां गांदी जैसे वैश्विक नेता के लिए भी, गुजरात अगर उनकी जन्ब भूमी थी, तो आफ्रिका उनकी पहली कर्म भूमी थी, अफ्रिका के प्रतिय आत्मियता, और यह अपनापन, आज भी, भारत की विदेश निती के केंद्र में है, कोरोन अकाल में जब वैक्सिन को लेकर पुरी दुनिया चिंता में थी, तब भारत ने हमारे आफ्रिकान मित्र देशों को प्रत्विक्ता देते हुए वैक्सिन पहुचाई, हमने हर जरुरत के समय दवाईयों से लेकर पीस मीशन्स तक, आफ्रिका के साथ कंदे से कंदा मिला कर चलने का प्रयास किया है, अब रक्षाक्षेत्र में हमारे बीच का सहयों और समण में इन संबंदों को नई उंचाई देंगे, साथियों, इस आयोधन का एक महत्वप्र आयाम, इन्जियन, ओशन, रीजन, प्लस की डिफेंस मिनिस्टर कॉंकले भी है, इसमें हमारे 46 मित्र देश हिस्सा ले रहे हैं, आज अंतर रास्त्य सुरक्षा से लेकर, व्यश्वीक व्यापार तक, मेरिटाइम सिकुरिटी एक ग्लोबल प्राथ्विक्ता बनकर उभरा है, 2015 में, मैंने मौरिशस में, सिकुरिटी एन ग्रोथ फोर आल इन दे रीजन, यानि सागर का विजन भी सामने रखा था, जैसा कि मैंने सिंगापोर में, सांगरिला डायलोग में कहा था, इंडो प्रेसिफिक रीजन में, आफ्रीकी तटों से लेकर, अमेरिता का तक, भारत का एंगेजमेंट इंक्लूजीव है, आज, ग्लोबलाईजेशन के दौर में, मर्चंड नेवी की भूमी का भी विस्तार हुआ है, दुनिया की भारत से अपेक्षाएं बड़ी हैं, और मैं विश्व को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ, आपकी अपेक्षाओं को पुरा करने के लिए, भारत हर कोशिश प्रयास करता रहेगा, हम कभी पीछे नहीं हटेंगे, इसलिए इस डिफेंस एक्ष्पो भारत के प्रती वैश्विक विश्वास का प्रतीग भी है, इतने सारे देशों की उपस्तिती के जरिये, विश्व का बहुत बड़ा सामर्थ गुजराज की धर्ती पर जूट रहा है, मैं इस आयोजन में भारत के सभी मित्र राष्ट्रों और उनके प्रतीजिदियों का रदेश से स्वागत करता हूँ, मैं इस भव आयोजन के लिए गुजराज के लोगों और विशेश रुप से मुख्यमंत्री बुपेंद्र भाई पटेल उनकी पूरी टीम का अभिनंदन करता हूँ, देश और दुनिया में विकास को लेकर अवद्योगिक सामर्थ उसे लिए करके गुजराज की जो पहचान है, आज इस डिफेंस एक्सपो से गुजराज की पहचान को चार चांद लग रहे हैं, एक नई उचाई मिल रही है, आने वाले समय में गुजराज डिफेंस इंडिस्ट्री का भी एक बड़ा केंद्र बनेगा, भारत की सुरक्षा और सामरी सामर्थ में गुजराज का भी बहुत बड़ा योगदान देगा, ये मुझे पूरा विश्वास है, साथियों, मैं अभी स्क्रीन पे देख रहा था, डिफा के लोग उच्षा से भरे हुए थे, उमंग और उच्षा नजर आ रहा था, डिफा एरफिल का निर्माण भी देश की सुरक्षा और उच्षेत्र के विकास के लिए एक महत्वपुन प्लब्दी है, डिफा अंतरराष्टिय सीमा से केवल 130 किलोमेटर दूर है, अगर हमारे फोर्सिस, विशेश कर हमारी वायू से ना, डिफा में होगी, तो हम पस्षी मिश्य सिमा पर किसी भी दूर साहस का और बहतर डंग से जवाब दे पाएंगे, डिफा ना भाईयो बेहनो, तमने उन गांदी न करती अनेक अनेक, अभिनांदन पाठभू जो, हवे तो डिफा वाशा बनास कार रहा, पाठन जिलना नो सितारो चमकी रहो जो है, इस एरफिल्ड के लिए, गुजराद की और से, साल 2000 में ही, डिफा के ये जमिन दी गई थी, जब यहां मैं मुख्यमंद्री था, तो मैं लगातार, इसके निर्मान कारिये के लिए प्रयास करता था, तर्कालिल केंदर सरकार को, उस समझ जो सरकार थी, उनको बार बार में समझा रहा था, इसका महत्व क्या है, इतनी सारी जमीन दे दी, लेकिन 14 साल तक कुछ नहीं हुआ, और फाइले भी ऐसी बना दी गई थे, ऐसे सवालिया निसान डले गई थे, कि मुझे वहाँ पहुंचने के बाद भी, सही तरीके से सही चीजों को प्रसाबित करने में भी टाइम गया, सरकार आने के बाद हमने डी सा में आप्रेशनल बेज बनाने का फैसला लिया, और हमारी सेनाओं की अपेशा आज पूरी हो रही है, मेरे डिफेंस के साथी, जो भी चीफ आप डिफेंस साथ बने हर किसी ने मुझे हमेशा इस बात की याद दिलाई थी, और आज चोदरी जी के नेत्रूत में ये बात सिद्ध हो रही है, जितना अभिनंदन डिशा को है, उतना ही अभिनंदन मेरे एरफोर्स के साथियों को भी है, ये छेत्र अब देश की सुरक्षा का एक प्रभावी केंद्र बनेगा, जैसे बनास काठा और पांटन, उसने अपने एक पहचान बनाई थी, और उपहचान थी, बनास का धाप पांटन, गुजरात में सौर सक्ती, सोलार एनर्जी का केंद्र बनकर उबरा है, वही बनास का धाठा पांटन, अब देश के लिए बायू शक्ति का भी केंद्र बनेगा, साथियों, किसी भी ससक्त रास्ट के लिए, भविश्वें, सुरक्षा के माइने क्या होगे, स्पेस टेकनलोजी, इसका एक बहुत बड़ा उधारन है, मुझे बताया गया है, कि तीनों सेना और द्वारा, इस छेत्र में, विभिन्न चुनोतियों की समिशा की गई है, पहचान की गई है, हमें इनके समाधान के लिए ये तेजी से काम करना होगा, मिशन डिफेंस स्पेस, देश के प्राइवेट सेक्टर को भी, अपने सामर्थ दिखाने का आउसर देगा, स्पेस में, बविश की संभावनाओं को देखते भी है, भारत को, अपनी इस तैयारी को और बढ़ाना होगा, हमारी डिफेंस फोर्सिस को नए इनोवेटिव सल्यूशन्स खोजने होंगे, स्पेस में भारत की शक्ती सिमित न रहे, और इसका लाब भी केवल भारत के लोगों तक ही सिमित न हो, ये हमारा मिशन भी है, हमारा वीजन भी है, स्पेस टेक्नोलोजी, भारत की उदार सोच वाली स्पेस डिप्लोमसी की नई परिभाशा को गड़ रही है, नई संभावनाओं को जन्म दे रही है, इसका लाब कई अफरिकन देशों को, कई अन्य छोटे देशों को हो रहा है, ऐसे साट से जादा विकासिल देश हैं, जिनके साथ भारत अपनी स्पेस साइंस को साजा कर रहा है, साउध एश्या सेटेलाइट इसका एक प्रभावी उदारन है, अगले साल तक आश्यान के दस देशों को भी भारत के सेटेलाइट डेटा तक रियल टाइम एकसेस मिलेगा, यहां तक की यूरोप और अमेरिका जैसे विक्सी देश भी हमारे सेटेलाइट डेटा का उप्योग कर रहे हैं, इस सब के साथ ही एक ऐसा छेत्र है, जिसमें समुद्री वियापार से जुड़ी अपार समभावनाएं हैं, इसके जरिये हमारे मच्छवारों के लिए बहतर आएं, और बहतर सुरुच्षा के लिए रियल टाइम सुचनाएं मिल रही हैं, हम जानते हैं कि स्पेस से जुड़ी इन सम्भावनाओं को अनंत आकाज जैसे सपने देखने वाले मेरे देश के युवार साकार करेंगे, समय सिमा में साकार करेंगे और अधिक गुनवत्ता के साथ साकार करेंगे, पमिश्को घंडे वाले युवार स्पेस टेकनोलोजी को नई उंचाई तक ले जाएंगे, इसलिए ये विशाए डिफेंस एक्सपो की एक महत्वपुन प्राथिक्ता है, गुजरात की इस धर्ती से, दक्तर विक्रम साराभाई जैसे विज्ञानी की प्रेणा और गौरों भी जुड़ा हुआ है, वो प्रेणा हमारे संकल्पों को नई उर्जा देगी, और साथियों, आज बात जब डिफेंस सेक्टर की बात होती है, फ्यूचर वार्फर की बात होती है, तो इसकी कमान एक तरह से युओं के हाथ में है, इस में भारत के युओं को, उनके इनोवेशन और रिसर्ट की भूमिका, बहत बड़ी है, इसलिए इस डिफेंस एक्सपो भारत के युवाओं के लिए उनके फ्यूचर की मिंडो की तरह है चाथ क्यों रक्षा खेत्र में भारत इंटेंट इनोवेशन और इंप्लिमेंट्रेशन के मंत्र पर आगे बढ़ रहा है आज से आट साल पहले तक भारत की पहचान दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस इंपोर्टर के रुप्पे होती थी हम दुनिया भर से माल खरीते थे लाते थे पैसे देते रहते थे लेकिन न्यू इंडिया ने इंटेंट दिखाया इच्छा शक्ती दिखाई और मेक इंडिया आज रक्षा सक्षेतर की सक्से स्टोरी बन रहा है पिछले पांच वर्सों में हमारा रक्षा निर्यात हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट आठ गुना बढ़ा है दोस्तों हम दुनिया के 75 से जादा देशों को रक्षा सामगरी और उपकरण एक्सपोर्ट कर रहे हैं निर्यात कर रहे हैं 2021-2022 में भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट 1.59 बिलियन डॉलर यानि करीब 13,000 करोड रुपिय हो चुका है और आने वाले समय में हमने इसे 5 बिलियन डॉलर यानि 40,000 करोड रुपिय तक पहुंचाने का लक्षा रखा है ये निर्यात एक्सपोर्ट केवल कुछ उपकरणों तक सिमित नहीं हैं केवल कुछ देशों तक सिमित नहीं हैं भारतिय रख्षा कंपनियां आज ग्लोबल सप्लाई चेन का महत्वपुन हिस्सा बन रही है हम ग्लोबल स्टेंडर के स्टेट अफ आठ उपकरणों की सप्लाई कर रहे हैं आज एक और कई देश भारत के तेजस जैसे आधुनिक फाइटर जैट में दिल्चस्पी दिखा रहे हैं तो वही हमारी कंपनियां अमेरिका इसरायल और इटली जैसे देशों को भी रक्षा उपकरणों के पाट सप्लाई कर रही है साथ यो हर भारतियों को गर्व होता है जब वो सुनता है कि भारत में बनी ब्रह्मोष मिसाइल अपनी केटेगरी में सबसे घातक और सबसे आधुनिक मानी जाती है कई देशों के लिए ब्रह्मोष मिसाइल उनकी पसंदिदा चोईस बनकर उभरी है साथ क्यों भारत की टेकनलोजी पर आज दुनिया भरोसा कर रही है क्योंकि भारत की सेनाओं ने उनकी शमताओं को साबित किया है भारत की नव सेना ने आइनेस विक्रान जैसे अत्याधुनिक एरक्राप केरियर को अपने बेडे में शामील किया है ये इंजिनेरिंग का विशाल और विराद मास्टरपीस कोचिन शिप्यार्ड लिमिटेड के स्वदेश्टी टेकनिक से बनाया गया है भारतिय वायु सेना ने मेकिन इंडिया के तहट बनाएगे प्रचन लाइट कॉम्बेट हेलिकॉप्टर्स को शामील किया है इसी तरह हमारी थल सेना भी आज स्वदेशी तोपों से लेकर कॉम्बेट गंस तक भारतिय कंपनियों से खरीज रही है यहाँ गुजरात के हजिरा में बन रही मोडन आर्टिलरी आज देश की सिमा की सुरक्षा बढ़ा रही है साथ क्यों देश को इस मुकाम तक लाने के लिए हमारी नीतियां हमारी रिफॉर्म्स और इस अप डूइंग बिजनेस में बहतरी की बिवड़ी भूमिका है भारत ने अपने रक्षा खरीज बजेट का 68 प्रतिशत भारतिये कंपनियों के लिए निरधारित किया यर्मार किया है यानि जो total budget है उसमें से 68% भारत में बनी भारत के लोगों के द्वारा बनी हुई चीजों को खरिदने के लिए हमने यर्मार कर दिया है यह बहुत बड़ा निर्णे है और यह निर्णे इसलिए हुआ है कि भारत की सेना को जो प्रगतिशिल नितृत्व मिला है और सेना में बैटे हुए लोगों के हंसले के कारण ये निर्णे हो पारा है ये राजनिती इच्छा सकती से होने वाले निर्णे नहीं है ये दिने सेन्य की इच्छा सक्ति से होता है और आज मेरा मुझे गर्भ है कि मेरे पास ऐसे जवान है मेरे सेना के ऐसे अपसर है कि ऐसे महत्वपुन निड़ायों को वो आगे बढ़ा रहे हैं इसके अलावा हमने डिफेंस सेक्टर को रिसर्ट और इनिवेशन के लिए स्टार्ट अप्स इंडर्स्टी और एकडेमिया के लिए खोला पचीस प्रतीसद रिसर्ट बजेट हमने बहार जो एकडेमिया है नई पीड़ी है उनके हाथ में सुप्रूत करने का साहत मों नहीं नहीं के आए और मेरा भरोसा मेरे देश की वापिडी में है अगर भानत सरकार उनको सो रुप्या देगी मुझे पुका पक्का विस्वास है वो देश को दस हज़र रुप्य लोटा करके दे देंगे ये मेरे देश की वापिडी में साहत मुझे खुशी है कि सरकार के प्रयासों के साथ ही हमारी सेना उने भी आगे आकर ये तैकिया है कि देश की रक्षा के लिए जादा से जादा साजो साबान वो देश के भीतर जो बना है उसी को खरी देंगे सेना उने मिलकर कई उपकरोना की दो लिज़ भी तैकी है उन्होंने एक लिस्ट वो बनाई है जो सिरफ देश में बनी हुई चीजों को खरीदा जाएगा और कुछ लिस्ट ऐसी है जो जो अनिवार यह होगा तो भारती ली जाएगी आज मुझे खुसी है मुझे बताया गया आज कि उन्होंने उसमें 101 और चीज़े नहीं आज जोड़ दी है जो सिरफ भारत में बनी हुई चीज़े ली जाएगी कि इन निर्णाय आत्म निर्भर भारत के सामर्थ को भी दिखाते हैं और देश के जवानों का अपने देश के संज्य साजों सामान को लेकर बढ़ रहे बरोसा का प्रतीव भी है इस लिस्ट के बात रक्षाक शेतर के ऐसे 411 साजों सामान और उपकरण होंगे जिने भारत केवल मेकिन इंडिया के तहर खड़ी देगा आप कलपना करिए इतना बड़ा बजेट भारतिय कंपनियों के नीव को कितना बजबूत करेगा हमारे रिसर्ट और इनिवेशन को कितनी बड़ी ताकत देगा हमारे डिफेंस मनिफेक्टर इंसेक्टर को कितनी बड़ी बुलंदी देगा और इसका कितना बड़ा फाइदा मेरे देश की युवापीडी को होने वाला है साथ क्यों इस चर्चा के बीच मैं एक और विशे जरूर कहना चाहता हूँ और मैं समझता हूँ कि इस बात को हमने समझ रहा होगा जो कमेंटेटर्स होते हैं वो भी कभी कभी इन चीजों में फस जाते हैं लेकिन मैं कहना जुरूर चाहूँगा हमारा बहुत जीवन का अनुभव है जब हम ट्रेन के अदर प्रवास करते हैं अगर एक सीट पर चार लोग बैटे हैं और पांचवा आ जाए तो इस चारों मिलकर के पांचवे को गुशने नहीं देते हैं रोग देते हैं ठीक वैसे ही स्थिती डिपेंस की दुनिया में मैनुफेक्टरिंग कमपनियों की रवी है दुनिया की डिपेंस सप्लाई के एक सेत्रे में कुछ एक कमपनियों की जो मौनोपोली चलती है वे किजी को गुशने ही नहीं देते थे लेकिन भारत ने हिम्मत करके अपनी जगा बना ली है आज दुनिया के लिए भारत के नौजवानों का एक कौशल एक विकल्प बन करके उभर रहा है दोस्तों भारत के नौजवानों का डिपेंस के सेक्टर में ये जो सामर्द उभर करके आ रहा है वो दुनिया का भला करने वाला है दुनिया के लिए नए अवसर देने वाला है आल्टरनेट के लिए नए अवसर पैदा करने वाला है और हमारे नौजवानों का इस प्रयास मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे नवजवानों के इस प्रयास के कारण आने वाले दिनों में देश का सुरक्षा का छेत्र तो मजबूत हो गई होगा लेकिन साथ साथ देश के सामर्थ में देश के युवा सामर्थ में भी अनेक गुना बढ़ोती होगी आज के इस Defense Expo में जो चीज़े हम दिखा रहे हैं उसमें मैं Global Good का भी संकेद देख रहा हूँ इसका बड़ा लाब दुनिया के छोटे देशों को होगा जो संसाधरों की कमी के कारण अपनी सुरक्षा में पीछे छुड़ जाते हैं साथियों भारत Defense Sector को अवसरों के अनंत आकांस के रुप्पे देखता है सकारात्पक संभावनाओं के रुप्पे देखता है आज हमारे हाँ UP और तमिल लाडु में दो Defense Corridor तेज गती से विकांस की दीशा में आगे बढ़ रहे हैं दुनिया की बड़ी-बड़ी कम्पनिया भारत में इन्वेस्ट करने के लिए आ रही है इस इन्वेस्टमेंट के पीछे Supply Chain का एक बड़ा Network विक्सित हो रहा है इन बड़ी कम्पनियों का हमारी MSME हमारे लगूद्योग की भी ताकत जूड़ जाती है हमारे लगूद्योगों को भी इसके कान ताकत मिल जाती है और स्थयोग करेगी और मुझे विस्वाथ है हमारे इन छोटे-छोटे उद्योगों के हाथ में भी पूजी पहुंचने वाली है एक शेत्र में लाखों करोड के निवेश से युवाओं के लिए उन खेत्रों में रोजगार के बड़े अवसर प्रादा होने वाले है और एक नए भी कास की उच्चाई को प्राप्त करें के संभावना हो जाते है मैं गुजराट डिफेंज एक्ट्पो में मौझूद सभी कंपनियों से भी आवान करना चाहता हूँ आप इन अवसरों को बविश के भारत को केंद में रख करके आकार दीजिए आप मोकर जाने बद दीजिए आप इनोवेट करिए दुनिया में बेज बनाने का संकल पर लीजिए और ससक्त विश्चित भारत के सपने को आकार दीजिए और मैं नवजवानों को रिसर्चस को इनोवेटर्स को विश्वाद देता हूँ मैं आपके साथ हूँ आपके उजवल भविश के में लिए मैं मेरी आज आपके लिए खपाने के तयार हूँ साथियों देश बहुत तेजी से बदल रहा है आप भी अनुभो करते होंगे यही देश कोई जमाना था जब कबुतर छोड़ा करता था आज चीता छोड़ने की ताकद रख परा है इस सामर्थ के साथ गटनाए छोटी होती है लेकिन संकेत बहुत बड़े होते है सब्द समर्थ सरल होते है लेकिन सामर्थ अप्रमपार होता है और आज भारती वा शक्ती भारत का सामर्थ विश्व के लिए आशा का केंदर बन रहा है और आज का इस डिफेंस एक्सपो उसी का एक रूप लेकर करके आपके सामने प्रस्तूत है मैं हमारे रक्षा मंतिर रादनाज्य को रोदे से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ कि इस काम के लिए जो कड़ी महनत उनों ने की है जो पुर्शार्ट किया है कम बोलते हैं लेकिन बहुत मजबूती से काम करते हैं मैं उनका भी अमिनन्दन करता हूँ उनकी पुरी टीम का अमिनन्दन करता हूँ आप सबको बहुत बहुत शुब कामना है और आने वाले दोपावली के तोवारों की शुब कामना हो और आपना गुजरात लालोकों नवा वर्सली पर शुब कामना हो धन्यवार